हलो गाइज, हाव आई यू, कैसे आप सब लोग, दोस्तों, आज मैं आपको वेस्ट मेटेरियल यूज़ करना बताऊंगी, मैंने एक खाली डिबेसें, जो पीडियासोर का था, उसका मैंने एक डियाईवाई तयार किया है, पोट तयार किया है, उसमें मैंने कले यूज़ कि है, कुछ fancy work यूज़ किये है, तो आप सब को दिखाऊंगी, कि वो पोट कैसा तयार हुआ है, हम उसमें प्लांट लगा सकते हैं, पेन इस्टेन बना सकते हैं, कोई भी सामान हम घर पर स्टोर कर सकते हैं, और उसमें चार चांद लग जाते हैं, जब हम किसी भी चीज को आप देखिए, मल्टी कलर में है, बड़ा ही प्यारा है, तो चलिए हम अपना पोट तयार करते हैं, यह एक वेस्ट पेडिया सोर पावडर का डिबबा मेरे पास रखा था, अब इसकी यह मुकपर की पन्नी हटा देंगे, और अपना काम करेंगे, अब हम वाइट कलर का कले बेलेंगे, और इसे बेलन से, एक दम स्मूथली रोटी की तरह बेलेंगे, अब हमें पतला पतला बेलना है, और ग्ल्यूगन की सहायता से, या फिर हम फैविकोल की सहायता से, या फैब्रिक ग्लू से हम इसे चिपकाएंगे, आप कुछ भी यूज ले सकते हैं, हमें इसे स्टिक करना होता है, इसी तरह हम पूरे पोट को इसी तरह कवर करेंगे, और स्मूथली पानी लेकर इसे स्मूथ बनाएंगे, इसी तरह पूरे डिब्वे को कवर कर देंगे, कुछ बीच का हिस्सा हमने छोड़ा है, क्योंकि इसमें हम एक हार्ट सेप का मीरर रटेच करेंगे, जिससे इसका लुक और अच्छा आए, इसके पीछे क्ले की बोल लगाके, इसकी सहायता से हम बीचो बीच स्टिक करेंगे, ये मीरर के पीछे का फ्रेम है, मीरर हम बाद में एड करेंगे, अब पिंक कलर का क्ले लेंगे, जिसको हमने घर पे ही तयार किया, ये सारे क्ले हमने घर पे तयार किया है, अगर आप लोगों को सीखना हो, तो हम एक वीडियो और बना देंगे, आप लोग कमेट करके बता दीजिएगा, बजार का क्ले बहुत महिंगा आता है, और हम इसे बहुत ही कम पैसों में घर पर आसानी से तयार कर सकते हैं, इसमें फैबरिक कलर भी मिलाते हैं, जो एक्रेलिक कलर आता है, वही वाला, बीच के हिस्से को हम पिंक कलर से बनाएंगे, इसी तरह पिंक कलर का कले लगा कर हमें हार्ड के चारो तरफ एक जैसा कवर करना है, अब ये मेरे पास पूरानी भगवान जी की माला रखी थी, इसमें से हम कुछ मोती या फ्लावर वगएरा निकालेंगे और उनको एड करेंगे, दोस्तों ये बहुत सारी चीजे हमारे घर में वेस्टेज रखी होती है, इनका कोई यूज नहीं होता है, लेकिन हम इस तरह से DIY छोटे छोटे बना कर हम हर चीज को यूज ले सकते हैं, यही चीजे मार्केट में काफी कोसली मिलती है, और हम इसे घर पर तयार करेंगे, यह चोटे चोटे बीड से फ्लावर सेप में इसे हम मीरर के चारो तरफ हार्ड सेप में अटेच करेंगे, इसे एक बाउंडरी क्रियेट हो जाएगी, दिखने में बहुत सुन्दर लगेगी, फैब्रिक ग्ल्यू का इस्तेमाल करेंगे, अब हम मीरर अटेच करेंगे, अब इसका लुक और बढ़ गया, इसी तरह चारो तरफ ग्ल्यू लगाके कवर कर लेंगे, यहां पर हम पॉम-पॉम लगाएंगे, महरून कलर का माला में से निकला था, उसी को एड़ करेंगे, फिर ब्ल्यू लगाके एक ब्ल्यू कलर की टोरी से हम इसकी बाउन्डरी तयार करेंगे, पिंक और ब्ल्यू कलर का कॉम्बिनेशन बड़ा प्यारा होता है, देखिए, अब उपर टॉप पे हमें रेड कलर का थ्रेड यूज करना है, यह थ्रेड मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है, कलर फुल थ्रेड मिलते हैं, काफी कलर में आ जाते हैं, जो हमें चाहिए हम ला सकते हैं, और डारेकली यूज कर सकते हैं, अब यह उपर यह हमने एक बोर्डर तयार किया है, अब छोटे-छोटे खले के बॉल्स बनाएंगे, जो हमने दो कलर में लिये हैं, ग्रीन और ब्ल्यू और ग्ल्यू की सहाइता से गोल-गोल छोटे-छोटे बॉल हम इसके अटेज करेंगे, दोस्तों ये मैंने बीच-बीच में काटके दिखाया है, वरना वीडियो बहुत लंबा हो जाता, इसी तरह से हम लगा देंगे, यहां तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, आगे भी पूरा वीडियो देखिएगा, और मुझे सस्क्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और कमेंट्स तो जरूर कीजिएगा, क्ले के अंदर हम रंग भी रंगे, एक्रेलिक कलर से अलग-अलग कलरफुल क्ले तयार कर सकते हैं, अब हम येलो कलर ये भी हमने लिक्विड क्लेक करके एक कॉंड बनाया था, उसी से हम इसका उपर का टोप तयार करेंगे, मल्टी कलर में ये पोट तयार हो जाएगा, देखिए येलो कलर से कितना नगी निखर के आया है येलो कलर, आइस क्रेम की डंडे से हम इसे स्मूध कर लेंगे, हलका सा अंगुले पे पानी लगाईएगा, और धीरे धीरे स्मूध करते जाईएगा, अब हम ये ब्ल्यू और पिंक कलर के बेट्स लगाएगे, झालने लगाएगे, तो ब्ल्यू झालने वे बहाएगे, और पिंदे लिए ले गाओे, क्थ़स्च जाएगे, क्थ़स्च करते हैं, अब बोटम पार्ट में ग्रीन कलर का कले यूज करेंगे इससे थोड़ा भारीपन आ जाएगा और हम जो भी फैंसी वर्प करेंगे खिल कर आएगा बोटम में हम स्टोन लगाएंगे रंग बिरंगे बजार में मिलते हैं उसी को यूज करेंगे पीछे हमें रेड कलर करना है आपके इच्छा हो तो फैब्रिक कलर ले सकते हैं एक्रेलिक कलर या ओयल पेंट भी ले सकते हैं अब स्टार वाले बेट से उपर कवर करेंगे इससे थोड़ा लुक और अच्छा आ जाएगा देखिए दोस्तो इसे आप पैन इस्टेंट बना सकते हैं कीचन में चमच कटर वगरा रख सकते हैं और फ्लावर पोट भी तयार कर सकते हैं अब ग्ल्यू गन की साहता से हमें स्टॉन अटेज करना है कलर फुल इस्टॉन लगाएंगे नीचे बॉटम की बाउंडरी पे इसी तरह चारो तरफ हम लगा देंगे झारो यारोार के बाएंगन की बाएंटे का बाएंग्ट छिंग कर सकते हैं तर इस कि बाएंगे लगव hourव लगव फुलिभ बाएंगे लेजिए हमारा मल्टी कलर में पोड तयार है इसमें मैंने मनी प्लांट डाल रखा है देखे मैंने सोपिस मेरे टीवी काउंटर पे लगा रखा है तैंक्स पूर वचिं वीडियो।